हेलो फ्रेंड्स, तो आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। यार रैंक पुशिंग के एपिसोड नंबर नाइन होने वाला है। तो जैसा कि आप इस टाइम पे मेरा स्कोर देखोगे यार, तो वो तेरह हज़ार क्रॉस कर गया है मेरा स्कोर जो है वो, और करंट रैंकिंग इस टाइम पे छः सौ अट्ठासी का दिखा रहा है। अब आपको मैं बता दूं कि मैं अपने आईडी से अकेले खेलता हूं, फिर भी मैंने तेरह हज़ार स्कोर इस टाइम पे कर लिया है और करंट रैंकिंग अभी मेरा सात सौ के आसपास चल रहा है। मतलब अकेले आईडी खेल रहा हूँ यार, फिर भी करंट रैंकिंग में सात सौ के आसपास चल रहा हूँ। और अभी मेरा नेक्स्ट टारगेट है टॉप तीन सौ के अंदर जाने का। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है और ये सोलो का मैच है, वो भी मेरा डेली मिशन का मैच है यार। मतलब ये मेरा दिन का पहला मैच होने वाला है और ब्लू जोन बना था फैक्ट्री में। तो सबसे पहले तो आपको मैं एक बात बताऊंगा कि आप ब्लू जोन में कैसे सर्वाइव कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा कमेंट आता है यार कि ब्लू जोन में आप कैसे सर्वाइव कर पाते हो, लास्ट तक ज़िंदा कैसे रहते हो। तो फिर आगे वीडियो में बने रहो, आपको यही बात आज मैं बताने वाला हूँ। देखो बंदे कितने ज़्यादा आ रहे हैं यार ब्लू जोन में, मतलब फैक्ट्री में वैसे भी बहुत ज़्यादा बंदे उतरते, ऊपर से ब्लू जोन बनाए तो पूरा आधा लॉबी कूद गया है भाई। फिर भी मैं रिस्क उठाकर ये आपको बताने के लिए बस मैं यहाँ पर कूदा हूँ, मेरा कोई इरादा नहीं था इस टाइम पर ब्लू जोन में। फैक्ट्री में जब भी ब्लू जोन बनता है ना तो मैं फैक्ट्री के ऊपर नहीं आता यार, मतलब बहुत ज़्यादा बंदे उतरते फैक्ट्री में। तो सबसे पहले तो इम्पॉर्टेंट ये बात है कि आप ब्लू जोन में लैंड कर रहे हो तो थोड़ा किनारे पे लैंड करो यार, सेंटर में कभी भी लैंड मत करना। जैसे कि मैं एकदम ज़्यादा किनारे पे इस टाइम पे लैंड किया हूँ, जैसा कि आप लोग देख ही सकते हैं। और यहाँ से मैं थोड़ा अभी बंदे कम होने का वेट करूँगा, अगर मेरे पास इस टाइम पे कोई बंदा आएगा तो उसको ही मैं मारूंगा। और जब भी आप ब्लू जोन में लैंड करते हो तो बस यही बात आप ध्यान में रखना कि आपको सेंटर में लैंड नहीं करना है। सेंटर मतलब बीच में लैंड नहीं करना है, किनारे पे लैंड करना है और वहाँ से ही थोड़ा बहुत तो किल निकालने का ट्राई करना है और बीच में कभी भी मत जाना यार। तो मेरे पास वेस्ट वगैरह नहीं था तो मैं अपना बाउंड्री लूटने के लिए आ गया था। तो अभी दिक्कत की बात यह थी कि मेरे पास एक भी वाल नहीं था और मैं फेल को लगा कर खेल रहा हूँ, मतलब मेरे को अभी भी बिल्कुल भी जो है वो वाल मिलने वाला नहीं है। मतलब कि अभी मेरे को इधर उधर से थोड़ा बहुत लूट वगैरह करके वाल इकट्ठा करने का ट्राई करना है। कम से कम एक वाल रहेगा तो थोड़ा अच्छा होगा यार। तो अभी देखो सामने से एक बंदा आ रहा है, तो इस पर मैं थोड़ा सा डैमेज दिया, मतलब थोड़ा सा डैमेज दिया। तो इस टाइम पे मैं बिल्कुल भी इस पर रस नहीं करने जा रहा हूँ, थोड़ा सा भी होल्ड करेंगे, मतलब इसको थोड़ा बहुत डराएंगे यार, ताकि ये डर जाए और हम पे रस ना करे। तो यहाँ पर मैं इस पे एम ले रहा था यार, इसको मारूंगा करके। मेरे पास एम फोर वन जेड है, ऊपर से मारो करेक्टर लगा है, मतलब बॉडी बॉडी ही मारूंगा तो इसको कम से कम चालीस चालीस का डैमेज देगा, इसलिए मैं थोड़ा सा इस पर एम ले रहा था। लेकिन फिर ध्यान में आया कि मेरे पास वाल ही नहीं है अभी, अगर इधर उधर हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा यार, फालतू का मर जाऊँगा तो माइनस लगेगा। तो अभी देखो इतने ज़्यादा बंदे उतरे थे भाई इस फैक्ट्री में, अभी भी मेरा मतलब दो ही किल हुआ है। आप किल के पीछे कभी भी मत जाना, नहीं तो फिर मर ही जाओगे समझ लो। अगर मैं किल के चक्कर में उधर सेंटर में जाता, बीच में जाता मतलब, तो उधर थर्ड पार्टी होने का काफ़ी ज़्यादा चांस था।
इसलिए मैं कॉर्नर में रह के ही खेला, मतलब कि किनारे में रह के खेला, बीच में नहीं गया, जैसा कि आपने देखा ही होगा। तो यहाँ से इसके पास से मेरे को एक वाल मिल चुका था और एम पी फाइव एक्स मैंने उठा लिया था, क्योंकि शॉर्ट गन मेरे से चलता नहीं है। तो सामने में मेरे को एक बंदा दिखा यार, ये बैठा हुआ था, मतलब इस पर हेड पे हम ले रहा था, लेकिन इसका हेड दिख नहीं रहा था, तो इसको मैंने बॉडी बॉडी से निपटा दिया। और इसी के साथ इस टाइम पे मेरा चार किल हो चुका था ब्लू जोन में। अब मेरे को नहीं लगता ब्लू जोन में कोई बंदा होगा यार, लेकिन अगर आपने नोटिस किया होगा स्कैनर में जब मैं लैंड कर रहा था तो कम से कम पंद्रह से बीस बंदे उतरे थे भाई, फिर भी मैंने चार किल यहाँ से जैसे तैसे करके निकाला और मतलब अकेले जो है लास्ट में ज़िंदा भी बच गया। तो ऐसा ही करके आपको मतलब ब्लू जोन में खेलना है यार, कभी भी बीच में जाकर फाइट मत करना, किनारे किनारे से फाइट करना। अगर बीच में जाओगे तो एक दो बंदे को आप इजीली मार सकते हो, मतलब मार दोगे यार, लेकिन कोई तीसरा बंदा आके आगे पीछे अगल बगल कहीं से भी आपको मार सकता है। तो ऐसे में थर्ड पार्टी होने का काफ़ी ज़्यादा चांस रहता है, तो थर्ड पार्टी कभी भी मत बनो यार, थर्ड पार्टी करने का ट्राई करो। तो यहाँ पर मैं पोचिनॉक की तरफ आ रहा था तो एक गाड़ी दिखा था मेरे को मिनी मैप में, लेकिन वो बंदा अपना ही गाड़ी जो है जला दिया भाई। इस टाइम पे देख सकते हो, तो इसको सामने सामने से भगता भगता आ रहा था, इसको एम फोर वन जेट से एकदम हेड ही हेड लगा, तो इसका किल मेरे को हेड शॉट के साथ मिल चुका था। तो मैं इधर पोचिनॉक में वाल परचेस करने के लिए आ रहा था यार, तो मेरे पास टोकन काफ़ी ज़्यादा था, तो मैंने वेंडिंग मशीन से आके वाल परचेस कर लिया। पहले तो मेरे पास चार ही वाल था यार, लेकिन इस टाइम पे देखोगे तो मेरे पास दस वाल हो चुका है, मतलब छः वाल मैंने वेंडिंग मशीन से ही परचेस कर लिया। अब उधर से ये गाड़ी लेकर मैं डायरेक्ट बीमा शक्ति की तरफ आ चुका था, मतलब किल करने के लिए आया था यार, क्योंकि लॉबी उतना ज़्यादा हार्ड भी नहीं आया था, मतलब थोड़ा एवरेज एवरेज बंदे आए थे, मतलब स्टार्टिंग के प्लेयर आए थे, समझ सकते हो। लेकिन जो ब्लू जोन में बंदे थे वो थोड़ा बहुत ठीक ठाक थे, मतलब कोई कोई बंदे ठीक ठाक थे। अब इधर जितने भी बंदे मिलने वाले यार वो एवरेज बंदे हैं, मतलब स्टार्टिंग के प्लेयर है, समझ लो आप गेम प्ले उनका देखकर समझ ही जाओगे। और हाई स्कोर पे ऐसा ही लॉबी आता है यार, ज़्यादातर टाइम फिफ्टी फिफ्टी चांस है समझ लो, मतलब कि दस में से चार पाँच गेम थोड़ा अच्छा लॉबी दे सकता है और बाकी तो मतलब देख ही सकते हो जैसा कि इस वाले मैच में आया है। और ये ऊपर से मेरा डेली मिशन का मैच है और मेरे को डेली मिशन में खेलना थोड़ा अच्छा नहीं लगता यार, मतलब मूवमेंट वगैरह होता नहीं है, हाथ सही से काम नहीं करता। दो तीन मैच मेरे को स्टार्टिंग का लगता है, मतलब हाथ सही से काम नहीं करता, चलता नहीं है, ये समझ लो। और ये मेरा डेली मिशन का मैच था तो थोड़ा बहुत डेली मिशन में मेरे को दिक्कत आता है, सही से वाल वगैरह मेरे से लगता नहीं है। मतलब अगर मैं सीधी बात बोलूँ तो मेरा हाथ ठीक से काम नहीं करता डेली मिशन मैच में, मतलब थोड़ा बैठा रहता है यार, तो उसको एक्टिव करने के लिए दो चार मैच लगता है। अब ये सीन मेरे साथ ही होता है या फिर किसी और के साथ होता है मेरे को नहीं पता। अगर आपका मैच भी डेली मिशन वाला मैच अच्छा से नहीं जाता तो कमेंट करके बताना ज़रूर।
अब इस टाइम पे देखो यार इस बंदे को मैं कितना ज़्यादा फायर किया भाई, इसके पेन में ही, मतलब सभी का सभी एमओ इसके पेन में ही लग गया था। तो इसको मैं हैंड कैनन से मारने का ट्राई कर रहा था, लेकिन ज़्यादा लॉन्ग रेंज होने के कारण टावर पे मेरा हैंड कैनन जा नहीं रहा था, वो पीछे के साइड था। इतने में वो बंदा नेड करने लगता है और क्लॉक टावर तरफ से भी मेरे को एक शॉट पड़ा यार, मतलब ज़्यादा तो मेरा एचपी गया नहीं, लेकिन थोड़ा सा गोली जो है मेरे को टच किया। तो इसको मेरा नेट से बासठ का डैमेज आ गया था, लेकिन इसने भी नेट किया था यार, इसके नेट के आगे में आ गया था मैं, उससे मेरे को काफ़ी ज़्यादा डैमेज मिला था। तो इस बंदे को देखो यार, इसके पास पोकर, पोकर बोलता हूँ, कोबरा एम पी फोर्टी मैक्स था भाई, अगर आपने सही से देखा होगा तो इसके पास कोबरा एम पी फोर्टी मैक्स था। और एक बार कमेंट करके ज़रूर से बताना कि इसका एम पी फोर्टी मैक्स था या फिर दो चार लेवल का था। मेरे को तो मेरे ख्याल से लगता है इसका एम पी फोर्टी मैक्स था, आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो अभी देखो मेरा नौ किल हो गया है इस टाइम पे, अभी मेरे को जोन में भी जाना है। तो मैं लास्ट का पार्ट कभी भी कट नहीं करता हूँ यार, मतलब लास्ट का जो गेम प्ले होता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो इसलिए मैं सभी पार्ट आपको दिखा रहा हूँ। तो स्पीड को बीच बीच में मैंने बढ़ा दिया, मतलब डबल कर दिया, ताकि आपका टाइम भी बच सके और सभी पार्ट को भी मैं आपको दिखा सकूँ। तो यहाँ पर मेरे को एक बंदा दिखा था, ये बंदा नीचे कूद गया था यार, तो चलते हैं इस पर थोड़ा सा भी रश करने के लिए। वैसा तो मेरा नौ किल निकल चुका है। मेरा जब भी मैं सोलो में खेलता हूँ ना तो मेरा यही टारगेट रहता है, कम से कम मेरे को दस किल करना है। दस किल करूँगा तब जाके कम से कम मेरे को पैंतालीस या फिर पचास के आसपास प्लस मिल जाएगा। मतलब डेली मिशन रहेगा तो, तो ज़्यादा ही प्लस मिलेगा, वो बात अलग है, लेकिन मैक्सिमम एवरेज जो प्लस मिलता है वो बावन का प्लस मिलता है। लेकिन सोलो में इतना ज़्यादा प्लस नहीं मिल पाता यार, दस किल करोगे फिर भी बहुत मुश्किल है कि आपको फिफ्टी टू का प्लस मिल जाए। तो अभी देखो मेरा दस किल हो चुका है, अभी भी मेरे को छोड़कर चार बंदे अलाइव है इस टाइम पे। अब मेरा दस किल हो चुका है तो मैं थोड़ा सा भी होल्ड करने वाला हूँ, क्योंकि अपना किल ऑलमोस्ट निकल ही गया है। लास्ट के कम से कम एक दो बंदे को मार के मैं अभी बुइया लेने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने लैंडमाइन लगाया था, एक लड़की आ गई थी भाई, ये वाल तो लगाई लेकिन इसने गलत वाल लगा दिया बेचारी ने, तो इसको भी मैंने उड़ा दिया था इस टाइम पे। और इसको उड़ाने के बाद मेरा टोटल इस टाइम पे ग्यारह किल हो चुका था। अभी तीन बंदे और बचे यार, उसके पास साइलेंसर था लेकिन मेरे को नहीं चाहिए था वो। अब यहाँ पर देखो भाई एक बंदा मतलब कैसे लटका हुआ है भाई, यहाँ पर ये बंदा कैसे आ गया यार, ना तो वहाँ पर कोई खिड़की है ना कुछ है, तो वो बंदा आखिर वो दीवार पे लटका तो लटका कैसे, बस यही मेरे को समझ में नहीं आया इस टाइम पे। अगर आपको कुछ मतलब जानकारी होगा तो बताना ज़रूर कमेंट करके। मतलब कि लिटरली भाई वो बंदा दीवार पे चिपका हुआ था यार, वहाँ पर कुछ मतलब बैठने या फिर खड़ा होने का कोई साधन ही नहीं, फिर भी वो दीवार पे चिपका हुआ था छिपकली की तरह। तो अभी देखो एक जो बंदा दिखा मेरे को, वो ड्रॉप के पास एक बंदा इस टाइम पे, और उसके जोन में आने का मैं वेट कर रहा हूँ। जैसे ही वो ओपन में आया तो फिर एम फोर वन जेड से उस पर मैंने स्प्रे कर डाला, फिर वो बंदा ख़त्म हो गया। अभी बस एक लास्ट का बंदा और बचा है, उसका लोकेशन मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता यार। और इस टाइम पे जोन जो है ऊपर की तरफ बना है, तो मैं टायर से ऊपर की तरफ गया जो है वो।
अब यहाँ पर देखो भाई ये बंदा मेरे को कतई एकदम नूब जैसा लग रहा है यार। ये बंदा एम पी फोर्टी पकड़ के दौड़े जा रहा है भाई, मतलब स्टार्टिंग का प्लेयर है यार बेचारा, इसको नूब नहीं बोलेंगे, स्टार्टिंग में सभी नूब रहते हैं और नूब प्रो कोई बात नहीं होता, वो सिचुएशन पे डिपेंड करता है। हाँ लेकिन ये स्टार्टिंग का प्लेयर ज़रूर है यार। जब मैं भी शुरू शुरू में गेम खेलता था ना तो मैं भी ऐसे ही गन को पकड़ कर दौड़ता था, मेरे को अभी भी याद है भाई, मतलब गन पकड़ के दौड़ता रहता था, स्विच वगैरह करना आता नहीं था उतना ज़्यादा। ये भी बेचारा एम पी फोर्टी पकड़ के कब से दौड़े जा रहा था। तो फाइनली यार इस वाले बंदे को उड़ाने के बाद मेरे को इस वाले मैच में बुइया मिल चुका था और शायद तक मेरा तेरह या फिर चौदह किल था यार। लास्ट में आपको देखने को मिल ही जाएगा मेरा किल कितना है और प्लस कितना होता है। शायद ये मेरा डेली मिशन का मैच नहीं था यार, जहाँ तक मेरे को लगता है, भले ही मैं डेली मिशन बोल दिया था, मेरे को याद नहीं आ रहा था, लेकिन मैंने ऑलरेडी एक मैच और खेल रखा था। तो बस इसमें मेरे को उनचास का ही प्लस मिला यार, मैंने चौदह किल किया है भाई, तैंतीस सौ का डैमेज है यार, कम से कम इसमें तो पूरा प्लस दे देते भाई, बावन का प्लस, तीन का मेरे को कम प्लस मिला यार। मतलब क्या बोलूँ यार, अब कितने में ये लोग पूरा प्लस देंगे भाई, और कितना किल करूँ यार, रैंक पुश कर रहा हूँ यार, मरने का भी डर रहता है, इनको जाके कोई समझाओ भाई। तो फिर यही था यार आज का वीडियो, अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।